परमात्म शिक्षाएँ, आप दुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा दुखी रहेंगे और सुख पर ध्यान देंगे तो हमेशा सुखी रहेंगे, क्योंकि आप जिस पर ध्यान देते हैं, अर्थात जिस चीज़ पर भी आप focus करते हैं, अपना attention देते हैं, वही चीज़ सक्रिय, active हो जाती है, क्योंकि ध्यान ही जीवन की सबसे बड़ी पूंजी है। दूसरा है, जो व्यक्ति धर्म को या परमात्मा को अर्थात सत्य को, जीवन के सही अर्थ को जानने के लिए उत्सुक हैं, परंतु अगर वह अपने प्रति सच्चा नहीं है तो उसकी खोज व्यर्थ ही चली जाएगी, उसकी सत्य को पाने की मेहनत व्यर्थ ही चली जाएगी। फिर चाहे वह मंदिर में जाए, चर्चों में जाए, मस्जिद में जाए, किसी तीर्थ स्थल पर जाए या पहाड़ों पर, चाहे वह कहीं भी भटके, क्योंकि अगर वह भीतर अपने प्रति झूठा है, अपने लिए ही जागरूक नहीं है, तो वह जहाँ भी जाएगा वह वहाँ सत्य को नहीं पा सकेगा। क्योंकि सत्य की खोज का पहला चरण अपने प्रति सच्चा होना है, तब ही हमारी सत्य की खोज सफल होगी और तब ही हमारी सत्य की खोज सफल होगी। और तीसरा है स्वयं परिवर्तन से विश्व परिवर्तन, अर्थात अपने अंदर का चेंज ही स्वयं परिवर्तन है और विश्व मतलब बाहर का परिवर्तन। जब ये स्व परिवर्तन हो जाता है, अर्थात स्वभाव और संस्कार परिवर्तन हो जाता है, तो फिर बाहर का सारा परिवर्तन भी दिखता है। पांचवा है, चौथा नंबर है, डरे वो जो अकेला है, जिसके साथ सर्वशक्तिमान है, उनको डरने की क्या।